नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे के बारे में बताएंगे। आपने इसका सेवन रात भर पानी में भिगोकर इन बीजों को खाना है और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज होगा। दोस्तों चाहे आपको जोड़ों के दर्द या कमर के दर्द की समस्या हो या आपके शरीर की हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती हो, दोस्तों तब भी आप इस नुस्खे का सेवन कीजिए। या आपको यूरिक एसिड की समस्या हो, मोटापे की समस्या हो, कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो, दोस्तों तब भी आपको इनका सेवन करना चाहिए। आपके चलते फिरते हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है या आप चल फिर नहीं सकते सही तरीके से, या दोस्तों आपको वात रोग है, वात रोगों के कारण आपका शरीर का कबाड़ा बन चुका है, या फिर आपको मोटापे की समस्या है, आपके पेट पर बहुत अधिक चर्बी है और आप अपनी इस पेट की चर्बी का इलाज करना चाहते हैं, इसको स्लिम और फिट बनाना चाहते हैं, थायराइड की कोई समस्या है, हार्मोन इम्बैलेंस है, तो दोस्तों इन सब रोगों में आपको इन दो चीज़ों को रात भर पानी में भिगोकर खाना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको बहुत अधिक चमत्कारी फायदे देखने को मिलेंगे। और दोस्तों इन दो चीज़ों में जिनकी हम बात कर रहे हैं उनमें जो पहली चीज़ है वह है दोस्तों अजवाइन। दोस्तों अजवाइन आपके अपने घर में ही आपको मिल जाएगी। अजवाइन आपकी पाचन क्षमता को सुधारती है। पेट में यदि आपको संक्रमण रहता है उस पेट के संक्रमण को दूर करने का काम करती है ये अजवाइन। आपके भूख को बढ़ाती है, पाचन को सही करती है, पेट के दर्द को ठीक करती है, पेट में ऐंठन है तो उसका इलाज करती हैं। यदि आपको एसिडिटी की कोई समस्या है तो उसको दूर करती हैं। सूजन शरीर में कहीं भी रहती है तो उसको ठीक करती हैं। आपके लीवर को सही करने का काम करती हैं। आपके मोटापे को कंट्रोल करती हैं। आपके शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाती हैं। यानी देखा दोस्तों अजवाइन भी आपके शरीर के लिए कितना चमत्कारी काम करती हैं। और जो दूसरी इसके लिए जो मुख्य चीज़ है वह है दोस्तों कलौंजी। कलौंजी वजन घटाने से लेकर दिल की बीमारियों तक हर बीमारी में कारगर है। कलौंजी के लिए तो आप किसी भी बीमारी का नाम ले सकते हैं और उस बीमारी में कलौंजी का प्रयोग कर सकते हैं। आपको सर्दी खांसी की समस्या है तो आप कलौंजी के तेल की तीन से चार बूंदें एक गिलास गुनगुने पानी में डालकर पी सकते हैं, या कलौंजी की तेल की अपनी छाती पर भी मालिश कर सकते हैं। या आपको जोड़ों में, घुटनों में कहीं भी दर्द रहता है, गठिया का दर्द है, तो वहां पर भी आप कलौंजी के तेल की मालिश कर सकते हैं और गर्म पानी में दो बूंद कलौंजी के डालकर पी सकते हैं। यदि आप अपने दिल को मजबूत बनाना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करना चाहते हैं, तब भी आपको चाय या दूध के साथ कलौंजी की तीन से चार बूंदों को हर रोज डालकर पीना चाहिए सुबह खाली पेट। दोस्तों यदि आपको डायबिटीज है तब आप अपनी चाय में, काली चाय में दो बूंद कलौंजी की तेल की डालकर पीजिए। इससे आपको डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। साथ ही इस डायबिटीज़ की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उनमें भी बेहद कारगर तरीके से ये काम करेगी। इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से बचा कर रखेगी। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना हो, थायराइड जैसी बीमारियों से बचना हो, अपने पाचन को मजबूत करना हो, इन सब में कलौंजी भी एक कारगर तरीके से काम करती है। और दोस्तों यदि आप इन दोनों सामग्रियों को आपस में मिलाकर सेवन करते हैं तो यदि आप दिन में एक बार इनका सेवन करेंगे ना, तो चाहे आपको वात रोग हो, नसों की कोई ब्लॉकेज हो, हड्डियों की कमजोरी हो, कैल्शियम की कमी हो, शरीर में कहीं भी Weakness आपको रहती हो या जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, यानी किसी भी प्रकार का दर्द हो, तो दोस्तों इसमें ये एक कारगर तरीके से काम करेगी और आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेगी। तीसरे ही दिन से इसका आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। यदि आपके हाथ पैरों में सुन्नपन की समस्या रहती है तो तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों आपने इन दोनों का सेवन कैसे करना है, आपने क्या करना है, एक चम्मच अजवाइन का लेना है और एक चम्मच कलौंजी के बीजों का लेना है। आपने इनको एक गिलास पानी में भी आप इनको मिलाकर भी डाल सकते हैं या अलग-अलग भी डाल सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। एक गिलास पानी में भिगोना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पीना है और उन बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। दोस्तों ये आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेंगे। इसके साथ में दोस्तों आप एक वीक तो इन दोनों को लीजिए और एक वीक आप इन दोनों की जगह अलसी के बीजों का सेवन कीजिए। दोस्तों अलसी के बीज भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होते हैं, जो आपके दिल को मजबूत बनाते हैं, आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। आपने अलसी के बीजों का भी एक चम्मच रात भर के लिए पानी में भिगोना है और सुबह खाली पेट उस पानी को भी पीना है और उन बीजों को भी चबा चबा कर खाना है। यानी एक वीक तो लेंगे आप अजवाइन और कलौंजी और दूसरे वीक आप लेंगे अलसी के बीज। आपने ऐसे ही कंटिन्यू एक वीक वो, एक वीक वो, एक वीक वो, एक वीक वो, इस तरह से सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो दोस्तों आपको अपने शरीर में चमत्कारी बदलाव महसूस होगा। दोस्तों आपका शरीर निरोगी बन जाएगा। दोस्तों चाहे आपकी नसों में सूजन हो, दिमाग की नसों में सूजन हो, कहीं भी कुछ भी हो, आप उसका प्रयोग कीजिए। दोस्तों आप सर्दियों में अलसी के लड्डू बनाकर भी खा सकते हैं, वो भी आपके लिए चमत्कारी तरीके से काम करेंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन नुस्खों का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।